हेलो स्टूडेंट्स, मैं जीडी सर स्वागत करता हूं आपका aim achievers की ऑनलाइन क्लासेस में। आज की इस वीडियो में हम रसायन विज्ञान के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आधुनिक आवर्त सारणी की बात करने वाले हैं। इस वीडियो में हम संपूर्ण आधुनिक आवर्त सारणी को ट्रिक के माध्यम से याद करने की कोशिश करेंगे और मेरा पूरा विश्वास है कि आप इस वीडियो के बाद आधुनिक आवर्त सारणी को अच्छी तरह से याद कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं आधुनिक आवर्त सारणी के बारे में।
तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको स्क्रीन पे आधुनिक आवर्त सारणी दिखाई दे रही है। ये आधुनिक आवर्त सारणी इस प्रकार की आधुनिक आवर्त सारणी है जिसमें तत्वों के साथ साथ उनके नीचे short ट्रिक भी लिखी हुई है। तो मैं आपको आज के वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि इस ट्रिक के माध्यम से हम संपूर्ण आधुनिक आवर्त सारणी को कैसे याद कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट, ये जो आधुनिक आवर्त सारणी है जो आपके सामने प्रदर्शित हो रही है, इसमें जो short ट्रिक है उसके अतिरिक्त भी कई सारी चीज़ें हैं, लेकिन हम यहाँ पर जो है पहले आधुनिक आवर्त सारणी की जो ट्रिक है उसी की बात करेंगे। तो देखिए हमारा जो p block है, ये जो p block है इसके अंदर ये दोनों जो है लाइनें सम्मिलित की जाती हैं। इसे हम पहला और दूसरा वर्ग कहते हैं। ये पहला वर्ग है और ये दूसरा वर्ग है, ये आप शायद जानते होंगे। अब देखिए पहले वर्ग और दूसरे वर्ग को किस प्रकार से हमको याद करना है। तो देखिए जो हमारा पहला वर्ग है वो हाइड्रोजन से चालू होता है। तो सबसे पहले इसमें हाइड्रोजन, फिर लिथियम, फिर सोडियम, पोटेशियम और रुबिडियम, ये तत्व हैं। इसके बाद सीजियम और फ्रांसियम, ये तत्व जो है इस वर्ग में हैं। अब देखिए इस वर्ग को आपको याद कैसे करना है। ये जो वर्ग है आपको ऊर्ध्वाधर याद करना है, अर्थात खड़ा याद करना है, क्योंकि इस जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें हम कुछ तत्व खड़े रूप में याद करेंगे, अर्थात वर्गों के रूप में याद करेंगे, और कुछ तत्व आवर्तों के रूप में याद करेंगे। तो देखिए आपको यहाँ पर क्या है, एक वर्ग के लिए एक सेंटेंस याद करना है। अगर वो सेंटेंस आपको याद हो जाता है तो उस सेंटेंस में आने वाले जो शब्द हैं उनके माध्यम से आप इस वर्ग को याद कर सकते हैं। तो देखिए पहले वर्ग के लिए हमारा सेंटेंस है, है लीना की रब से फरियाद। यदि ये सेंटेंस आपको याद हो जाता है तो आपको पहला वर्ग आसानी से याद हो जाएगा। और ये जो वर्ग आपको याद करने हैं या आपकी जो आवर्तिता के जो उदाहरण होते हैं उसमें बहुत ही काम आएंगे, क्योंकि आवर्तिता के जो उदाहरण होते हैं उसमें हम अधिकतर या तो किसी वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं या किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाते हैं, तो उसके लिए जो है ये आपको बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा।
तो वापस लौटते हैं हमारे सेंटेंस पे। हमारा सेंटेंस था क्या? है लीना की रब से फरियाद। अब देखिए, जब आप इस सेंटेंस को बार बार बोलेंगे, दोस्तों को सुनाएंगे, तो आपको ये जो है आराम से याद हो जाएगा। तो जब ये सेंटेंस आपको याद हो जाएगा तो आपको तत्व कैसे याद करने हैं कि इससे, इस अक्षर से कौन सा तत्व था। तो देखिए, यहाँ पर जब आप याद करेंगे है, जो है लीना की रब से फरियाद वाले सेंटेंस में है, है तो है से आपको एच याद करना है जो हाइड्रोजन को प्रदर्शित करेगा। अगला जो अक्षर होगा वो होगा ली, तो एल आई ली, ये आपको लिथियम के लिए याद करना है। उसके बाद ना, वैसे कहने में ये जो है सोडियम है, लेकिन इसका सिंबल क्या होता है, एन ए, ये लैटिन भाषा के कारण होता है ऐसा। तो सोडियम को हम ना से याद करेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं पोटेशियम की, तो पोटेशियम भी जो है लैटिन भाषा के कारण के से प्रदर्शित किया जाता है। तो ये जो के है इसको आप की से याद करेंगे। उसके बाद आता है रूबिडियम, तो रूबिडियम को आपसे रब से याद करना है। उसके बाद सीजियम, सी एस इसका सिंबल है, उसको आपको से से याद करना है। तो आप जो सेंटेंस में से आएगा उससे सीजियम को याद कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं फ्रांसियम की, तो फ्रांसियम जो है फरियाद से आपको याद करना है। इसमें फ र आ रहा है, तो इसमें ऊपर जो सिंबल है इसका वो भी क्या है, एफ और आर है, उससे आपको फरियाद याद करना है। तो इस प्रकार से आप हमारा जो है पहला वर्ग जो है याद हो जाता है या पहला वर्ग कंप्लीट हो जाता है। एक बार और देख लीजिए, है लीना की रब से फरियाद, तो इस ट्रिक के माध्यम से आप पहला वर्ग याद कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं दूसरे वर्ग की, तो दूसरा वर्ग देखिए पी s block का दूसरा वर्ग, तो इसका सेंटेंस है बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी। देखिए कहीं कहीं पे किताबों में या किसी अन्य स्थान पर क्या किया जाता है कि यहाँ पर जो बाप राजी है वो उसकी जगह बाप रोए भी किया जाता है, लेकिन मेरे अनुसार आपको बाप राजी ही याद करना है, क्योंकि देखिए जो इनके सिंबल हैं या प्रतीक हैं वो अक्षर के अनुसार हमको पहचान में आने चाहिए। तो अगर आप लास्ट में राजी की जगह अगर रोए कर लेते हैं तो हो सकता है आपको आर ओ याद हो जाए, जो कि सिंबल नहीं है। यहाँ पर सिंबल क्या है, आर ए ही है। देख लीजिए यहाँ सिंबल जो है आर ए ही है। तो आपको राजी अगर याद करते हैं तो आर ए से राजी जो है हो जाता है। तो देखिए इस इस वर्ग के लिए सेंटेंस है हमारा बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी, तो ये सेंटेंस जो है हो जाएगा। और उसी प्रकार से हमको जो है बेटा से बी ई जो है बे को संबोधित करेगा, तो उस तरह से आपको बेरिलियम याद हो जाएगा। उसके बाद मांगे, तो मांगे में पूरा ही हमको काम में लेना है। मांगे में जो म है उसे एम और ग से जी याद करना है। उसके बाद कन्या, तो कन्या में जो है आपको सी ए याद करना है, तो ये हमारा जो है कन्या से कैल्शियम हो जाएगा। उसके बाद आता है स्ट्रोंशियम। स्ट्रोंशियम के लिए हमको शब्द याद करना है सुंदर, तो इसमें पहला जो अक्षर है वो स है और अंतिम अक्षर र है, तो एस आर इससे आपको याद करना है। उसके बाद आप अपन बात करते हैं बाप, तो बाप से देखिए सीधा सीधा जो है बी ए बेरियम जो है हमको समझ में आ रहा है, तो आपको इस प्रकार से जो है बेरियम याद हो जाएगा। उसके बाद लास्ट जो परमाणु है या तत्व है वो है रेडियम। तो रेडियम जो है एक रेडियो एक्टिव तत्व होता है, तो इसको हमको राजी से याद करना है। देखिए राजी में रा आ रहा है और सिंबल भी इसका क्या है, आर ए है, तो इसको आप राजी से ही याद कीजिए तो मेरे अनुसार जो है अच्छा रहेगा। उसके बाद हम बात करेंगे p block की। तो देखिए यहाँ से लेकर और ये यहाँ तक जो है ये p block है हमारा, इसमें छः वर्ग सम्मिलित किए गए हैं। ये हमने जो है दसवीं क्लास का जो वीडियो देखा था उसमें हमने बताया था, आधुनिक आवर्त सारणी जो उसका हमने पढ़ा था मेंडलीफ की आधुनिक आवर्त सारणी, उसमें बताया था इस चीज़ को कि छः वर्ग वो जो है p block में पाए जाते हैं और s block में दो वर्ग पाए जाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं ट्रिक की। तो देखिए हम पहले इस वर्ग की बात करेंगे जो तेरहवां वर्ग है। तो तेरह वर्ग की ट्रिक है बैंगन, आलू, गाजर इन थैला। तो ये ट्रिक है हमारी, बहुत छोटी सी ट्रिक है और बड़े इंटरेस्टिंग और कॉमेडी टाइप के सेंटेंस हैं जो आपको आसानी से याद हो सकते हैं। अगर ये सेंटेंस आप दोस्तों के साथ बार-बार जो है रिवीजन करेंगे या उनके सामने बोलेंगे तो ये जो है आपको आसानी से याद हो जाएगा। तो देखिए बैंगन, आलू, गाजर इन थैला। एक मार्केट में बच्चा गया है, उसके हाथ में थैला है और उसने बाजार से क्या-क्या खरीदे हैं, बैंगन खरीदे हैं, आलू खरीदे हैं और गाजर खरीदे, जिनको उसने किस में डाल लिया, थैले में डाल लिया। तो इस प्रकार से एक जो है एक सेंटेंस है। तो देखिए बैंगन से आपको बी जो कि सिंबल है किसका, बोरोन का, तो ये आपको याद करना है। तो देखिए स्टूडेंट आपको साथ में ये भी याद करना है, हमने जो है बी बी ई भी याद किया है, बी ए भी याद किया है और अब हम बी भी याद कर रहे हैं। तो इनके लिए कौन-कौन से जो है सेंटेंस हैं या आप जो है और कौन-कौन से जो अक्षर हम याद कर रहे हैं या आप अच्छी तरह से याद रखिएगा, कहीं पे कंफ्यूज नहीं हो जाएगा। और वैसे भी अगर आप इसको याद करने के बाद अगर इसके लिख लिख के प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपको जो है ये अच्छी तरह से याद हो जाएगा। तो देखिए बैंगन से हमको बोरोन याद करना है, उसके बाद एल्यूमिनियम, तो एल्यूम एल्यूमिनियम जो है आपको आलू से याद करना है और आलू जो है ए एल से जो है बहुत ही मिलता जुलता है, तो आपको जो है यहाँ से एल्यूमिनियम याद हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं गाजर। गाजर से आपको गैलियम याद करना है।
तो गैलियम में जी ए आता है और गाजर में गा आ रहा है, तो उससे आप इसको याद कर सकते हैं। उसके बाद अपन बात करते हैं इंडियम की, तो I N जो है इन, ये जो है हमको अच्छी तरह से समझ में आ रहा है, इसमें तो भूलने का कोई सवाल ही जो है नहीं होता है। तो इंडियम हमको इस प्रकार से याद हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं हम थैलियम की, तो थैला, तो इसमें थैला टी एल, तो इससे जो है मिलता जुलता है, तो आप इससे यही याद कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं अगले वर्ग की, चौदहवें वर्ग की। इसको कार्बन परिवार के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ग होता है ये रसायन विज्ञान में, क्योंकि जब आप सीनियर क्लासों में पढ़ रहे पढ़ेंगे या फिर पढ़ रहे हैं तो आप जो है कार्बन परिवार के बारे में पढ़ते हैं, तो वो इसी से संबंधित होता है। और ये एक ऐसा वर्ग है जो चार संयोजकता प्रदर्शित करता है, या हम कहें कि यह सहज सहसंयोजक जो तत्व होते हैं उनको बनाता है, तो वहाँ पर ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो देखिए इसकी ट्रिक है, कहे शिवजी सुने पार्वती। तो हम सभी जानते हैं कि घरों में अधिक अधिकांशतः लेडीज ही कहती हैं और हस्बैंड या जो मेल होता है उसको सुनना पड़ता है। तो वैसे ही शिवजी और पार्वती की कहानी है कि पार्वती कहती है और शिवजी सुनते हैं। तो देखिए कहे से आपको सी याद करना है जो कार्बन के लिए आया है, ठीक है, तो आपको इस प्रकार से कार्बन याद हो जाएगा। फिर उसके बाद बात करते हैं शिव की, तो शी आ रहा है, तो ऐसा ही इसका सिंबल है सिलिकॉन का, तो इस तरह से जो है आपको याद हो जाएगा शिव से सी एस आई जो कि सिलिकॉन का सिंबल है। उसके बाद हम बात करते हैं जर्मेनियम की, तो जर्मेनियम का सिंबल है जी ई, और आपको इसको हिंदी में याद करना है जी से, कहे शिव जी, तो जी से आपको जर्मेनियम याद हो जाएगा। उसके बाद आप बात कीजिए तो अगला जो हमारा तत्व है वो है टिन। तो टिन का सिंबल है एस एन, और एस एन जो है उसको आपको याद करना है सुने से, तो आपको इस प्रकार से जो है सुने से एस एन या टिन याद हो जाएगा। यहाँ पर भी जो है ये लेटिन भाषा के कारण जो है टिन तत्व का पर, तत्व का नाम है, लेकिन इसका सिंबल कौन सा है, एस एन। उसके बाद हम अगले तत्व की बात करते हैं, तो अगला तत्व है लेड। ये भी लेटिन भाषा के कारण क्या हुआ है, लेड को पीबी से प्रदर्शित किया जाता है। तो देखिए पीबी को आपको याद करना है पार्वती से, पार्वती नहीं पार्वती, तो पार्वती से जो है आपको ये जो है पीबी याद हो जाएगा। इसके बाद हम अगले जो है वर्ग के ऊपर पहुंचते हैं। अगला जो वर्ग है वो है नाइट्रोजन परिवार, और कौन सा वर्ग हो गया ये, ये पंद्रहवां वर्ग हमारे हो जाएगा। तो देखिए इसका, इसकी जो सेंटेंस है, इसका जो याद करने वाला जो सेंटेंस है वो भी बड़ा ही जो है इंटरेस्टिंग है और कॉमेडी टाइप का है। तो देखिए, नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब भिखारी। देखिए स्टूडेंट, ये जो ट्रिक है वह हमने केवल याद करने के उद्देश्य से बनाई है। तो इसमें कुछ शब्द जो है इस प्रकार के हैं जो आपके जो बोलचाल की भाषा है उसको शायद प्रभावित कर सकते हैं या किसी को अच्छा नहीं लगे, तो इसके लिए हम माफ़ी चाहते हैं। लेकिन याद करवाने के लिए जो है कुछ इस प्रकार के शब्दों का हमको उपयोग किया करना पड़ रहा है, तो इसके लिए हम एक बार फिर माफ़ी चाहते हैं। लेकिन याद करना है तो थोड़ा सा जो है आप देख लीजिएगा, आपके विवेक का उपयोग कीजिए। हमारा उद्देश्य कोई जो है गलत भावना सिखाना नहीं है। तो देखिए, अब हम इसकी बात करते हैं। तो नेपाल, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब भिखारी। तो इसमें नेपाल से आपको जो है नाइट्रोजन याद हो जाएगा, जो कि इस वर्ग का पहला तत्व है। उसके बाद हम बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान से बी या, आपको याद हो जाएगा, जो फॉस्फोरस का सिंबल है। उसके बाद हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया से आपको ए एस जो है मिलता जुलता है ऑस्ट्रेलिया, तो इससे आपको आर्सेनिक याद हो जाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं एस बी की। एस बी हमारे सिंबल है किसका, एंटीमनी का, जो कि आपको सबसे याद होगा। तो देखिए यहाँ पर सब लिखा हुआ है, एस बी सब, तो इससे आपको याद हो जाएगा। उसके बाद फिर हम अंतिम तत्व की बात करते हैं भिखारी, तो आपको इससे जो बी ई याद होगा, भिखारी में बी आ रहा है तो आपसे बी आई जो है याद हो जाएगा, ये बिस्मिथ का सिंबल है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं किसकी, अगले वर्ग की। तो अगला वर्ग है हमारे ऑक्सीजन परिवार। तो ये भी जो है आवर्त सारणी में एक बढ़िया जो है वर्ग है। देखिए स्टूडेंट, अगर यदि आप दसवीं में हैं तो ये जो आवर्त सारणी है आपको सातवें चैप्टर में काम आएगी, और अगर आप ग्यारहवीं और बारहवीं हैं तो ये जो सारणी है आपके बहुत ही अधिक काम में आने वाली है। तो ये वीडियो कोई दसवीं क्लास के लिए ही नहीं है, ये साइंस वर्ग के सभी विद्यार्थियों के लिए वीडियो है और कंपटीशन की जो तैयारी करते हैं उनके लिए भी है बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये एक ऐसा वीडियो है जिसमें आपको सभी वर्ग, सभी ब्लॉक की जो ट्रिकें हैं वो आसान भाषा में और कंप्लीट एक ही वीडियो में मिल जाती है। तो आप इसको किसी भी बच्चे के साथ शेयर कर सकते हैं, वो भले ही इलेवन ट्वेल्थ का हो या फिर कंपटीशन लेवल का बच्चा या फिर कंपटीशन की तैयारी करने वाला बच्चा हो, उसके साथ आप इसको आसानी से शेयर कर सकते हैं। और यदि आप इस वीडियो को शेयर करते हैं तो आपका इसमें कोई भी जो खर्च नहीं लगेगा। हम जो मेहनत कर रहे हैं बस उसको थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा। और अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो को ज़रूर जो है शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। तो देखिए हम आगे बात करते हैं अगले वर्ग की, ओल्ड स्टाइल से टीपो। ये हमारा जो है अगला सेंटेंस है ट्रिक का। तो देखिए ओल्ड स्टाइल में जो ओ आ रहा है उससे आपको ऑक्सीजन याद करना है, आसानी से याद हो जाएगा। ओल्ड स्टाइल से टीपो से ओल्ड जो है उससे ऑक्सीजन याद हो जाएगा। फिर स्टाइल से जो है हमको एस या सल्फर याद करना है, स्टाइल से सल्फर याद करना है हमको, ठीक है। इस तरह से जो है आसानी से आपको याद हो रहा है। उसके बाद बात करते हैं हम अगले तत्व की, तो अगला तत्व है सेलेनियम। तो सेलेनियम एस ई जो है आपको याद जो है हो जाएगा, से से एस ए एस ई जो है याद हो जाएगा। उसके बाद अगला जो तत्व है टेलुरियम। देखिए जो टेलुरियम जो तत्व है आपको याद करना है, क्योंकि जो उप उपधातुएं होती हैं वो उनमें से ये उसका उदाहरण है टेलुरियम, तो उसको आपको याद करना है। तो टीपो से आपको जो टेलुरियम याद हो जाएगा, टी ई। उसके बाद हम अगले तत्व की बात करते हैं, तो अगला तत्व है पोलिनियम। तो पोलिनियम भी जो है एक उपधातु है, तो इसको भी आपको जो है याद करना है और आपको नॉलेज के ये भी पता होना चाहिए कि कौन से परिवार में आता है, ये ऑक्सीजन परिवार में आता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा जो है ये वर्ग भी जो है समाप्त हो गया। इसके बाद हम बात करते हैं अगले वर्ग की। तो अगला वर्ग है हमारा सत्रहवां वर्ग, और जो सत्रहवां वर्ग है ये भी आवर्त सारणी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रखता है। इसके भी जो है बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसको हम फ्लोरीन परिवार के नाम से जानते हैं। तो देखिए इसके लिए जो है सेंटेंस हमारा फिर कल बाहर आई आंटी। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले बता दिया था कि ये जो ट्रिक है वो हमने याद करने के लिए बनाई है, तो आप इसका स्वविवेक से उपयोग कीजिए और इसका कोई गलत मतलब निकालने की कोशिश मत कीजिए और याद करने पे पूरा कॉन्सेंट्रेट कीजिए। तो देखिए फिर कल बाहर आई आंटी से देखिए फिर से जो है यहाँ पर आप क्या याद करेंगे, फ्लोरीन याद करेंगे जिसका सिंबल है क्या, एफ। उसके बाद कल, कल से आपको सी एल क्लोरीन जो है याद करना है और बाहर से ब्रोमीन जो है याद करना है बी आर. उसके बाद आई से आपको आई से जो है सीधा सीधा आयोडीन याद हो जाएगा। उसके बाद आंटी से आपको जो है एस्टेनाइन एटी याद करना है, एस्टेटाइन जो है सॉरी एस्टेटाइन है ये, ठीक है। उसके बाद हम अंतिम वर्ग की बात कर लेते हैं। ये जो अंतिम वर्ग है ये आधुनिक आवर्त सारणी का अट्ठारह वर्ग है और ये जो है शून्य समूह या शून्य वर्ग के रूप में भी जो है जाना जाता है। निष्क्रिय गैस है इस वर्ग में आने वाले तत्वों को हम कहते हैं, क्योंकि ये किसी भी वर्ग से जो है क्रिया नहीं करता है या किसी भी अन्य तत्व से क्रिया नहीं करता है। इस तत्व में, इस वर्ग में आने वाले तत्व इस प्रकार के होते हैं जो कोई भी संयोजकता प्रदर्शित नहीं करते, इस कारण से हम जो है इसको शून्य वर्ग कहते हैं। तो देखिए ये वर्ग भी जो है बढ़िया है और इसकी भी ट्रिक जो है बड़ी शानदार है। तो देखिए इसकी ट्रिक देखिए, इसकी ट्रिक है हमारे है नेता और कर्मचारी जीते रहो। तो आपको जो है आसानी से याद हो जाएगा, है नेता और कर्मचारी जीते रहो। तो देखिए आपको है से याद करना है क्या, एच ई जो कि हीलियम के लिए है, फिर नेता से आपको एन ई याद करना है जो कि नियोन के लिए है, फिर और से आपको ए आर याद करना है जो आर्गन के लिए है, फिर कर्मचारी से आपको के आर याद करना है जो क्रिप्टॉन का सिंबल है, उसके बाद जीते से आपको जो है जीनोन या एक्स ई याद करना है जो कि जीनोन का सिंबल है, उसके बाद रहो से आपको रेडोन के लिए आर एन याद करना है। तो इस प्रकार से हमारा जो है ये p block भी पूरा हो जाता है। तो स्टूडेंट्स यदि आपको वीडियो अच्छा लग रहा है और आपको जो है अपने ज्ञान में थोड़ी सी वृद्धि भी नज़र आ रही है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। उसके बाद हम बात कर लेते हैं अगले वर्ग की।
तो अगला जो हम वर्ग याद करेंगे वह d block से है।
और ये भी ध्यान रखिएगा कि अब जो हम वर्ग याद करेंगे वो हम याद करेंगे आवर्तों के रूप में, अर्थात उसको क्षैतिज रूप से याद करेंगे, हम इसको जो है वर्ग के रूप में याद नहीं करेंगे। तो देखिए अब हमारा जो है ये हम आवर्त के रूप में याद कर रहे हैं और ये d block का तत्व है। तो देखिए हमारे जो सेंटेंस है वो है इसकी टीवी कचरे में फेंको नी क्यों जिंक। तो ये हमारा जो है सेंटेंस है, इसकी टीवी कचरे में फेंको नी क्यों जिंक। तो देखिए इसकी से आपको एस सी याद करना है जो स्कैंडियम का सिंबल है। उसके बाद टी आई से आपको टी से जो है टी आई याद करना है, वो टाइटेनियम का सिंबल है। उसके बाद वी से वी याद करना है, ठीक है, ये आसानी से याद हो जाएगा, जो कि वेनेडियम का सिंबल है। उसके बाद कचरे से आपको सी आर याद करना है, जो कि क्रोमियम का सिंबल है। फिर उसके बाद आपको एम एन में से एम एन याद करना है, जो कि मैग्नीज का सिंबल है। उसके बाद फे से एफ ई याद करना है, जो कि किसका सिंबल है, आयरन का या फेरस का सिंबल है। उसके बाद को से आपको सी ओ याद करना है, जो कि किसका सिंबल है, कोबाल्ट का सिंबल है। फिर इसका आपको नी से याद करना है किसका, निकल का, तो वो जो है एन आई निकल का सिंबल हो जाएगा। उसके बाद कॉपर क्यू से याद करना है और कॉपर किसका सिंबल हो जाएगा, सॉरी सी यू किसका सिंबल हो जाएगा, कॉपर का सिंबल हो जाएगा। उसके बाद जिंक से जो है सीधे सीधा आपको जिंक याद करना है, जिसका सिंबल होता है क्या, जेड एन। उसके बाद देखिए अब हम जो है अगला आवर्त देखते हैं, वर्ग नहीं है ये आवर्त है, या अगला जो है देखते हैं। तो देखिए ये इसका जो सेंटेंस है, यारा या सॉरी यारी जरा निभा मौत तक रुकावट राहें पड़े आग में कूद। देखिए दोस्त जा रहे हैं या हम बात करते हैं कुछ दोस्त हैं, तो एक दोस्त दूसरे दोस्त को बोलता है कि तुम्हें यारी निभानी है मौत तक, भले से राहों में रुकावटें पड़ जाएं, यदि राहों में रुकावटें पड़ जाएंगी तो हम जो है साथ में आग में कूद जाएंगे, लेकिन एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। तो इस प्रकार का जो एक सेंटेंस है, तो यारी जरा निभा मौत तक रुकावट राहें पड़े आग में कूद। यदि राह में ज़्यादा ही जो है रुकावट आ जाएंगी तो हम साथ साथ ही जो है एक साथ आग में कूद जाएंगे। तो ये सेंटेंस केवल याद करने के लिए है, आपकी जो है सहायता के लिए है। तो देखिए यारी से आपको वाई याद करना है जो यट्रियम का सिंबल है। उसके बाद जेड आर से आपको जरा से जो है जेड आर याद करना है जो जिक्रोनियम का सिंबल है। उसके बाद निभा से एन बी याद करना है जो कि हमारे सिंबल है किसका, नियोबियम। तो ये जो तत्व हैं वो हमारे इतने ज़्यादा काम नहीं आते हैं, ये जो ट्वेल्थ क्लास है उसी में काम में आते हैं। तो आगे देखिए, अब मौत से आपको एमओ याद करना है, जो कि मोलिब्डेनम का सिंबल है। ये मोलिब्डेनम दसवीं क्लास के लिए थोड़ा महत्वपूर्ण है। ये हमारे एक जो उत्प्रेरक था उसके एग्जाम्पल के रूप में काम आता है। उसके बाद तक से आपको टी सी याद करना है, जो कि हमारे सिंबल हो जाएगा किसका, टेक्नीटियम का सिंबल हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं किसकी, रुकावट। रुकावट से आपको आर यू याद करना है, रुथेनियम। ठीक है, आगे है राहे। राहे से सिंबल है हमारा कौन सा, आर एच, जो कि रोडियम का सिंबल है, तो ये आपको याद करना है। उसके बाद पड़े से आपको पी डी याद करना है, पेलेडियम का ये सिंबल पी डी है। उसके बाद आग में, आग में से आपको ए जी याद करना है, जो कि सिल्वर का सिंबल है। और ये जो है आप सिल्वर अच्छे तरह से जानते हैं कि सिल्वर क्या होता है। उसके बाद हम बात करते हैं कूद। कूद से आपको जो है क्या याद करना है, सी डी याद करना है, जो कि कैडमियम का सिंबल है। उसके बाद हम अगले आवर्त की बात करते हैं। तो अगला जो आवर्त है उसके लिए हमारी ट्रिक है, लूँगा हफ्ता वरना रे उधर इधर पिटाई और होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, पिछले ज़माने में जो है हफ्ता वसूली जो है चलती थी, अभी भी कहीं कहीं पे चलती है। तो वहाँ पर एक जो हफ्ता वसूल करने वाला व्यक्ति है वो ये कहता है कि मैं हफ्ता लूँगा और अगर कोई हफ्ता नहीं देगा तो इधर उधर से तुम्हारी पिटाई होगी। तो आप इस तरह से जो है सिंबल याद कर सकते हैं। तो लूँगा से आपको एल यू याद करना है, जो लुटेटियम का सिंबल है। हफ्ता, हफ्ते में जो हफ आ रहा है इससे आपको एच एफ याद करना है, जो हफनियम का सिंबल है। उसके बाद टी ए ता से आपको याद करना है, जो टेंटिटियम का सिंबल है। उसके बाद आपको डब्लू वरना से याद करना है, जो टंगस्टन का सिंबल है। टंगस्टन आप जानते होंगे कि ये बल्ब में जो है काम में आता है। उसके बाद उधर से आपको ओ एस जो है ओस्मियम याद करना है। फिर इधर से आपको I R याद करना है, जो इरिडियम का सिंबल होता है। उसके बाद पिटाई से आपको पी टी याद करना है, प्लेटिनम जो आप जानते हैं। फिर इसके बाद और से ए यू याद करना है, गोल्ड, ठीक है, ये गोल्ड का सिंबल होता है और ए यू, जो कि लैटिन भाषा के कारण ऐसा है। उसके बाद मरकरी, ये होगा से याद करना है, जो कि मरकरी एच जी का सिंबल होता है। उसके बाद हम अगले आवर्त की बात करते हैं। तो अगला आवर्त है ले रदरफोर्ड डूबा सागर में बोहर हंस मत देना रोचक।
तो ये कहानी कुछ इस प्रकार से है कि जो रदरफोर्ड है, जो आप जानते हैं रदरफोर्ड कौन है, ये भी इन्होंने परमाणु का मॉडल दिया था। तो रदरफोर्ड जो है वो सागर में डूबता है और बोर भी जो है एक जो है साइंटिस्ट है जिन्होंने भी मॉडल दिया था, या आपने सातवें चैप्टर में ही पढ़ा है। तो वो हंसने लग जाता है, तो उसको अन्य साइंटिस्ट कहते हैं कि रदरफोर्ड तो सागर में डूब रहा है और बोर साइंटिस्ट जी आप क्या कर रहे हैं, हंस रहे हैं, ऐसा गलत है, हंसना नहीं चाहिए हमको, बल्कि इस टाइम हमको दुखी होना है या रोना चाहिए। तो देखिए, ले से आपको एल आर याद करना है, उसके बाद रदरफोर्ड से आर एफ याद करना है, उसके बाद डूबा से आपको डी बी याद करना है और सागर में से एस जी याद करना है, बी एच जो है आपको बोहर से याद करना है, हस से आपको एच एस याद करना है और मत से आपको एम टी याद करना है, देना से डी एस याद करना है और रो से आर जी याद करना है और चल से सी एन याद आपको कर लेना है। इस प्रकार से जो है आपका ये जो है आवर्त सारणी का अंतिम वर्ग, वैसे कहने में ये अंतिम, सॉरी अंतिम वर्ग नहीं, ये अंतिम आवर्त है, लेकिन फिर भी जो है हमारे एफ ब्लॉक जो है अलग से लिखा हुआ है, उसकी भी आप जो है ट्रिक देख लीजिए। लाला सीमा पर नजरें पड़े, सामने यूँ गधों की तबीयत डिस्प्ले हुई, अरे तुम्हारी यूट्यूब पर। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज जो है ऑनलाइन का ज़माना है, तो ये कहानी कुछ इस प्रकार से है। एक जो है बड़ा भाई है, वो अपने छोटे भाई को कहता है कि लाला सीमा पर नज़र पड़े, जब हम सीमा पर देखते हैं, हे लाला, हे छोटे भाई, जब हम सीमा पर देखते हैं तो सामने यूँ नज़र पड़ती है, या सामने जो यूट्यूब की डिस्प्ले चल रही है उस पर गधों की जो तबीयत है वो डिस्प्ले हो रही है। मतलब सामने सीमा पर एक क्या पड़ी है, एक एलईडी पड़ी है जिसमें यूट्यूब चल रहा है और उस यूट्यूब में क्या दिखाई दे रहा है, गधों की तबीयत के बारे में बताया जा रहा है। समाचार चल रहे हैं जिसमें किसके बारे में बताया जा रहा है, गधों की तबीयत के बारे में बताया जा रहा है। तो इसको ये जो सेंटेंस है थोड़ा लंबा है क्योंकि इस, इस आवर्त में जो है चौदह तत्व हैं, इस वजह से थोड़ा लंबा सेंटेंस है, लेकिन आप एक दो बार याद कीजिएगा आपको याद हो जाएगा। तो देखिए, लाला से आपको ला याद करना है जो ले लेंथेनियम का सिंबल है, और लेंथेनियम एक महत्वपूर्ण तत्व है क्योंकि हमारे लेक्टेनॉइड और एक्टिनॉइड जो श्रेणी पूछी जाती है उसका पहला तत्व है। लेक्टिनॉइड और एक्टिनॉइड श्रेणी होने का यही कारण है क्योंकि इनका जो है ये पहला तत्व है लेंथेनियम और ऐसी जो है एक्टिनियम जो है उसका सिंबल है, तो उससे जो है उसको एक्टिनॉइड श्रेणी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद सीमा सी ई, इससे आपको सीरियम जो है याद करना है, पर से आपको जो है पी आर याद करना है, नजर से आपको एन डी याद करना है, पड़े से आपको पी एम याद करना है, सामने से आपको एस एम याद करना है, यू से आपको ई यू याद करना है, गधों की से आपको जी डी याद करना है, तबीयत से आपको टी बी याद करना है, डिस्प्ले से डी वाई याद करना है और एच ओ से हुई याद करना है, सॉरी स्टूडेंट आर से आपको ई आर याद करना है, तुम्हारी से टी एम याद करना है और वाई भी आप जानते हैं, वाई बी यू टू जो है आप याद कर लेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं अगली ट्रिक की। तो देखिए, अकेले थोड़े पहलवान यूं निपटेंगे, पुराने आम कम बिकेंगे, कैफे में एस फरमाओ मेंडलीफ को नोबल दो। देखिए स्टूडेंट, ये भी जो है बड़ा ही ये इंटरेस्टिंग सेंटेंस है। तो देखिए, अकेले थोड़े पहलवान यूं निपटेंगे, तो अकेले अकेले कुछ जो पहलवान हैं वो लड़ाई में इस प्रकार से निपटेंगे कि पुराने आम जो है ज़्यादा बिकेंगे। मतलब वो जो है कुछ पहलवान हैं जो आम के लिए जो है ऐड कर रहे हैं, तो अकेले पहलवान जो है, अकेले अकेले पहलवान भी इस तरह से लड़ेंगे कि उनका जो है ऐड, आम का जो ऐड है बहुत ज़्यादा चलेगा और उसकी वजह से आम जो है ज़्यादा बिकने लग जाएंगे। और आम ज़्यादा बिकेंगे तो उससे पैसे आएंगे और पैसों से क्या करना है, कैफ़े में ऐश फरमाना है। और उसके बाद जो दो तत्व हैं उन वो आप आसानी से याद कर सकते हैं, मेंडलीफ को नोबल दो। मेंडलीफ जो मेंडलीफ जो वैज्ञानिक था उसने आधुनिक आवर्त सारणी जो है उसकी नींव रखी थी। हालांकि सारणी को जो मोजले ने बनाया था, लेकिन जो तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण है वो मेंडलीफ ने चालू कर दिया था। तो हमारे लिए जो है बहुत ही बढ़िया काम जो है मेंडलीफ ने किया है, तो आपको जो है उसको नोबल देना चाहिए। तो इस प्रकार से जो है ये आधुनिक आवर्त सारणी का अंतिम जो आवर्त था वो भी हमको जो है याद हो जाता है। अकेले से आपको एसी याद करना है, थोड़े से टी एच याद करना है, पहलवान से पी ए याद करना है, यू से यू जो आपको याद करना है, निपटेंगे से एन पी याद करना है, पुराने से पी यू याद करना है और ए एम से आम याद करना है, सी एम से कम याद करना है, बिकेंगे से बी के याद करना है, कैफे से सी एफ याद करना है, एस से ई एस याद करना है, फरमाओ से एफ एम याद करना है और एम डी से मेंडलीफ को याद करना है और नोबल दो से आपको एन ओ याद करना है। और ये जो मेंडलीफ और नोबल है उससे जो है आपको तत्व के नाम भी आसानी से याद हो जाएंगे। तो देखिए स्टूडेंट, इस प्रकार से हमने केवल मात्र आधे घंटे के अंदर पूरी जो आधुनिक हमारी आवर्त सारणी है उसकी ट्रिक याद की है। तो अगर आप इस आधुनिक आवर्त सारणी का ये चाहते हैं कि मैं जो है इसके ऊपर और वीडियो बनाऊं कि देखिए जो धातु है वो कहाँ है, अधातु कहाँ है, संक्रमण तत्व कहाँ है, तो इसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं। इसी ट्रिक वाली वीडियो के जैसे ही हम जो है उसकी भी वीडियो बना देंगे एग्जाम के रूप में, क्योंकि वो दसवीं में भी है और बारहवीं में भी काम में आती है। लेकिन स्टूडेंट, मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो मैं तभी बनाऊँ जब आप कमेंट करें। तो अगर आप चाहते हैं कि मैं उसकी भी जो इसी प्रकार की वीडियो बनाऊँ तो आप ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आप इस जो ये पेज है अगर उसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए।
कमेंट में जब आप करेंगे तो मैं वहाँ पर जो है इसकी लिंक आपको आपकी कमेंट के नीचे ही शेयर करूँगा, आप उस पर क्लिक करके जो इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा, ये आपके लिए छोटा सा काम है, आप इसको ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए स्टूडेंट, ये जो पेज है ये आपके लिए हर क्लास के लिए महत्वपूर्ण है, यहाँ तक कि आप केमिस्ट्री में जहाँ तक स्टडी करोगे वहाँ तक के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। तो इसके लिए अगर आप एक कमेंट कर देते हैं तो यह आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी, बस हमको थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। तो इसके लिए आप ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.